छत्तीसगढ़ की तमाम बड़ी खबरों के साथ मैं हूँ लीना। आइए देखते हैं आज की सुर्खियाँ। सीएम भूपेश ने कहा, पेट्रोल 50 से 60 रुपए प्रति लीटर मिल सकता है अगर बढ़ाया हुआ टैक्स वापस ले केंद्र सरकार। धान को लेकर सीएम भूपेश की बड़ी घोषणा, कहा अगले चुनाव तक अट्ठाईस सौ रुपए प्रति क्विंटल हो सकता है धान। और नशे में धुत रईसजादे ने कार से कई लोगों को कुचला, नाराज लोगों ने की युवक की पिटाई। अब देखते हैं खबर विस्तार से। मुख्यमंत्री bhupesh baghel ने पेट्रोल डीजल की कीमत को लेकर केंद्र सरकार को निशाने पर लिया है। उन्होंने कहा कि मोदी पेट्रोल की कीमत तीस रुपए तक बढ़ाकर पाँच रुपए कम करके वाहवाही लूट रहे हैं। वो यूपीए सरकार की तरह एक्साइज ड्यूटी तीस रुपए से घटाकर नौ रुपए करके दिखाए तो पचास से साठ रुपए में मिलने लगेंगे पेट्रोल।
देखिए, सबसे पहली बात यह है कि यूपीए सरकार में जो टैक्स है वो नौ रुपये के आसपास था, आज जो टैक्स है वो सत्ताईस रुपये और बत्तीस रुपये तक के बढ़ गया है। तो पहले तो उस स्तर में ले आए। हमने तो यदि रमन सिंह या भारतीय जनता पार्टी कहे तो जितना वो वेट उन्होंने तय किया था उससे एक पैसा हम लोगों ने वृद्धि नहीं की तीन सालों में, वही के वही है। तो एनडीए गवर्नमेंट से हम ये कहते हैं कि जो यूपीए सरकार में जिस जितना टैक्स था, एक्साइज ड्यूटी जिसमें लग, लगती थी, उसी स्तर पे ले आए। पेट्रोल आपके पचास और साठ रुपए में मिलेंगे, तो पहले ले आए उसको, उतना कर ले जितने यूपीए सरकार के समय था, तो निश्चित रूप से कम हो जाएगा। सेंट्रल गवर्नमेंट ने उसमें कम किया है तो निश्चित रूप से राज्य सरकार के टैक्स में कमी आएगी ही, उसमें तो कोई अंतर हो ही नहीं सकता।
गौरतलब है कि केंद्र सरकार ने जब से पेट्रोल डीजल पर एक्साइज ड्यूटी कम की है, राज्यों में भी कीमत कम करने की होड़ लग गई है। मध्य प्रदेश, कर्नाटक, उड़ीसा, बिहार समेत कई राज्यों ने अपनी तरफ से भी एक्साइज ड्यूटी को कम करने का ऐलान कर दिया है। कई राज्यों में तो पंद्रह रुपए तक पेट्रोल और बीस रुपए तक डीजल सस्ता हो गया। इधर कीमतों को घटाने को लेकर छत्तीसगढ़ सरकार पर भी सभी की नजरें टिकी हैं, मगर सीएम के बयान से नहीं लगता है कि वे पेट्रोल पर वैट को कम करने के मूड में हैं।
छत्तीसगढ़ के किसानों को देश भर में धान का सबसे ज्यादा समर्थन मूल्य देने वाले मुख्यमंत्री bhupesh baghel इसकी कीमतों में और इजाफा करने की बात कही है।
मुख्यमंत्री bhupesh baghel ने गोवर्धन पूजा पर लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि छत्तीसगढ़ में किसानों को पच्चीस सौ रुपया प्रति क्विंटल से ज्यादा दिया जा रहा है। राजीव गांधी किसान न्याय योजना की चौथी किश्त देते देते ये कीमत पच्चीस सौ रुपये प्रति क्विंटल से ज्यादा पहुंच जाएगी। अगले साल उससे भी ऊपर कीमत जाएगी और चुनाव आते आते ये कीमत अट्ठाईस सौ रुपये प्रति क्विंटल पहुंच जाएगी। आपको बता दें कि केंद्र सरकार की शर्तों की वजह से भूपेश सरकार पच्चीस सौ रुपये प्रति क्विंटल में तो समर्थन मूल्य पर किसानों से धान की खरीदी नहीं कर सकी, लेकिन उसकी भरपाई राज्य सरकार किसानों को राजीव गांधी किसान न्याय योजना के तहत चार अलग-अलग किश्तों में कर रही है।
मुख्यमंत्री ने अब इसकी कीमतों में और इजाफा करने की बात कहकर किसानों का दिल जीत लिया है।
राजधानी रायपुर के एमजी रोड पर नशे में धुत कार चालक ने कई लोगों को कुचला और गाड़ियों को ठोकर भी मारी। कुछ दूर पर ही लोगों ने उस कार को रोककर चालक की बेदम पिटाई कर दी। मौके पर पहुँची पुलिस ने किसी तरह उसकी जान बचाई।
मामला मौदहापारा थाना क्षेत्र के एमजी रोड के स्ट्रीट फूड इलाके का है। देर रात तेज रफ्तार कार ने सड़क किनारे कई कारों को टक्कर मार दी और कुछ लोगों को भी कुचलकर जख्मी कर दिया। युवक का नाम साहिल जैन बताया जा रहा है, जो एक इवेंट ऑर्गेनाइजर है। साहिल को एक भाजपा नेता का काफी करीबी बताया जा रहा है। टक्कर मारने के बाद नशे में धुत कार चालक को किसी तरह लोगों ने रोका और फिर उसे पीट दिया। इसी बीच पहुँची पेट्रोलिंग पार्टी ने किसी तरह उसकी जान बचाई। आरोपी साहिल जैन के कार की सर्चिंग के दौरान हुक्का और शराब की बोतल भी मिली है। इधर घटना के बाद काफी संख्या में लोग मौदहापारा थाना पहुँच गए और आरोपी के खिलाफ कार्रवाई की मांग करने लगे। आपको बता दें कि साहिल जैन पर कई मामले पहले भी हैं। भाजपा नेता के करीबी होने का फायदा उठाकर वो कई मामलों में अब तक बचा रहा, लेकिन शुक्रवार की रात हुए हादसे के बाद वो लोगों के हत्थे चढ़ गया, जिसके बाद लोगों ने तबीयत से उसकी धुनाई कर दी।
दंतेवाड़ा जिले में नक्सलियों के प्लाटून नंबर 16 के साथ जवानों की मुठभेड़ हुई है। इस मुठभेड़ में जवानों ने इंद्रावती एरिया कमेटी के सक्रिय खूंखार माओवादी को ढेर किया है। मारे गए नक्सली की पहचान रामसू के रूप में हुई है। रामसू नक्सली कमांडर मल्लेश का गार्ड था और उसके ऊपर पाँच लाख रुपए का इनाम भी घोषित था। छत्तीसगढ़ के बीजापुर जिले के सिलगेर और पुसनार के ग्रामीणों का आंदोलन थमा नहीं कि अब दंतेवाड़ा में भी पुलिस कैंप का विरोध शुरू हो गया है। ग्रामीणों ने कहा कि हमें गाँव में कैंप नहीं बल्कि स्कूल, अस्पताल, बिजली, पानी जैसी मूलभूत सुविधाएँ चाहिए। जेल में बंद ग्रामीणों को अब तक रिहा नहीं किया गया है। ग्रामीणों ने पुलिस पर आरोप लगाया है, बस्तर में झूठी मुठभेड़ों में गरीब आदिवासियों को मारा जा रहा है। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बने रहिए db live के साथ। नमस्कार।